Hello friends, welcome to my channel Z.A garden. Friends, क्या हो रहा है, कैसे हैं आप सभी लोग? और बहुत दिनों के बाद आपके लिए एक छोटी सी वीडियो लेकर आई हूँ, तो प्लीज़ सभी लोग देखिएगा मेरी वीडियो को और शुरू से आखिर तक देखिएगा ताकि कंप्लीट जानकारी आपको प्लांट्स की रिपोर्टिंग की और कौन सा प्लांट कैसे किस मिट्टी में लगाया जाता है, इन सभी चीज़ों की जानकारी दूंगी आज मैं इस अपने वीडियो में। तो प्लीज़ सभी लोग बने रहिए शुरू से आखिर तक। तो फ्रेंड्स देखिए, ये कुछ प्लांट आपको दिखा रही हूँ। काफ़ी टाइम पहले, करीब पंद्रह दिन पहले मुझे ये प्लांट जो है गिफ्ट में मिले थे, किसी ने गिफ्ट किए थे ये तीन प्लांट। एक तो ये देखिए अमरूद का प्लांट है, जो बड़ा वाला प्लांट है ये अमरूद का है। इसमें ये रेड कलर वाला जो अमरूद होता है ना, अंदर से काटते हैं जब रेड कलर निकलता है, वो वाला अमरूद है ये। और बहुत जल्दी ये फ्रूटिंग करेगा प्लांट। जिन्होंने भैया ने दिया है उन्होंने ये बोल के ही दिया है कि बहुत जल्दी फ्रूटिंग होगी इसमें। बहुत अच्छा हेल्दी प्लांट है, आप लोग देख सकते हैं न्यू न्यू शूट्स आ रही हैं इसमें और बहुत अच्छा प्लांट है और काफ़ी बड़ा सा भी है। एक ये प्लांट है और एक दूसरा है ये देखिए नींबू का प्लांट। ये नींबू कौन सा है, चाइनीज़ नींबू जो होता है वो नींबू है इसमें, चाइना वाला नींबू है ये। और अभी भी इसमें छोटा सा एक नींबू लगा हुआ भी है, अभी ये बाद में आपको दिखाऊंगी मैं। और ये देखिए ये भी काफ़ी हेल्दी प्लांट है, बहुत अच्छा प्लांट है। ये मुझे तीन प्लांट जो है ये गिफ्ट किए हैं किसी ने, एक नर्सरी वाले भैया हैं वो लेकर आए थे मेरे लिए गिफ्ट में। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं एक छोटा सा नींबू इसमें फ्रूट जो है निकला हुआ है पहले से, बहुत छोटा सा मटर के दाने जैसा नींबू जो है एक निकला हुआ है इसमें। ये देखिए आप लोग देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है ये <laughs> नींबू, बहुत छोटा सा है भी, एक जैसे मटर का दाना होता है ना उतना बड़ा है ये नींबू। हाँ, अगर ये गिरा ना तो ये जो है फ्रूट जो है बड़ा हो जाएगा और फिर आप लोगों को बाद में इसका अपडेट दूंगी मैं जी। तो देखिए दो प्लांट तो ये हो गए मेरे, और एक प्लांट है ये मेरे पास चांदनी का, एक प्लांट चांदनी का दिया है। ये चांदनी का वेरीगेटेड वाइट लीव्स वाली जो चांदनी होता है, चांदनी का प्लांट, वो वाला प्लांट है। देखिए इसमें भी जो है थोड़ी सी बड्स आ रखी हैं, थोड़ी बड्स हैं इसमें फ्रेंड। देखिए ये भी फ्लावरिंग करेगा। तो ये तीन प्लांट मुझे मिले और काफ़ी दिन से रखे हुए थे और मैं इसकी रिपोर्टिंग नहीं कर पा रही थी क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिल रहा था, बहुत से काम होते हैं, मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था, गर्मी बहुत ज़्यादा थी तो हिम्मत भी नहीं हो रही थी फ्रूटिंग सॉरी रिपोर्टिंग की। तो ये तीन प्लांट आज मुझे रिपोर्ट करना है, इसके लिए बहुत अच्छा सा एक बहुत बढ़िया सा सॉइल मिक्सचर तैयार करूँगी, वो भी आप लोग देखिए। और किस प्लांट के लिए कैसा पॉट चाहिए होता है, कितने बड़े प्लांट के लिए कितना बड़ा पॉट चाहिए होता है, वो भी आप लोग देखिए। सभी लोग प्लीज़ बने रहिए हमारे साथ और हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। तो देखिए ये मैंने लिया है, <clears throat> ये वर्मी कंपोस्ट है और मैंने नीम खली ली है थोड़ी सी। ये मेरे पॉट में मिट्टी, अच्छी मिट्टी मैंने कुछ दिन पहले बनाई थी, सभी चीज़ें मिक्स करके वो रखी हुई है, काफ़ी दिन से भरी हुई सूखी मिट्टी थी, तो मैं इसी मिट्टी को आज यूज़ कर रही हूँ। हमारे पॉट में मिट्टी अच्छी भर के रखी हुई है मैंने पहले से तैयार करके कि कभी कोई रिपोर्टिंग करना होगी, मैंने मिट्टी बहुत सारी बनाई थी तो उसमें फिल करके रख दी थी। और ये देखिए डाल रही हूँ थोड़ी थोड़ी एक एक मुट्ठी नीम खली में दोनों अपने पॉट में। और छोटा पॉट जो है वो अभी मैंने सेलेक्ट नहीं किया है, उसके लिए भी पॉट लेके उसमें भी इसी टाइप की मिट्टी भरूँगी। और थोड़ी सी डाल रही हूँ मैं ये फंगीसाइड पाउडर, ये साफ़ का फंगीसाइड पाउडर है। थोड़ा सा फंगीसाइड पाउडर डाली हूँ, नीम खली डाली है इस मिट्टी में मैंने और फंगीसाइड पाउडर डाला है और वर्मी कंपोस्ट डाला है। और पहले से भी इसमें थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट, मिट्टी, सैंडी सॉइल सब, गार्डन सॉइल सब मिक्स किया हुआ है, रखा था। इसी में मैं ये चीज़ें और ऐड कर रही हूँ ताकि हमारी मिट्टी जो है और अच्छी ताकतवर बने और ऐसी हो जो प्लांट की रिपोर्टिंग करूँ तो प्लांट जल्दी से सर्वाइव कर जाएँ इस मिट्टी में। तो ये देखिए मैंने मिट्टी को थोड़ा सा निकाल के होल बना लिया है अंदर रखने के लिए प्लांट को। अब मैं रिपोर्टिंग करने जा रही हूँ फ्रेंड। ये देखिए आप लोग देख सकते हैं, ये चांदी का प्लांट है, पहले इसी को रिपोर्ट कर रही हूँ। इसके लिए थोड़ा छोटा पॉट मैंने लिया है क्योंकि ये अभी प्लांट छोटा है, जब कभी ज़्यादा बड़ा होगा, ग्रोथ करेगा तो कभी देखा जाएगा, फिर मैं दूसरे बड़े पॉट में जो है इसको शिफ्ट कर दूँगी। और अभी देखिए ये जो है ये छोटा है पॉट, तो इसलिए मैंने थोड़ा छोटा, बहुत छोटा नहीं है लेकिन हाँ बस ठीक है, पॉट ज़्यादा बड़ा नहीं लिया है मैंने इसके लिए। ये देखिए इसका रूट बॉल बहुत अच्छा है, मिट्टी बहुत इसमें अच्छी है, बिल्कुल एकदम वेल ड्रेन और वैसी है, सैंडी टाइप की सॉइल में लगे लगे हुए हैं ये सारे प्लांट्स। जी ये देखिए आप लोग देख सकते हैं, बिल्कुल सैंडी टाइप की सॉइल है और इसमें ये प्लांट लगे हुए हैं। ये देखिए इस तरह से बहुत ईज़िली मैंने इसको भी रिपोर्ट कर दिया है और इसमें जो मिट्टी मैंने नई बनाई है वही नीचे भी इस पॉट में डाली थी और ऊपर से भी वही मिट्टी डाली और जो इसके रूट बॉल की जो मिट्टी थी वो भी मैंने इसी में डाल दी क्योंकि वो मिट्टी बहुत अच्छी थी, बहुत सैंडी और अच्छी एकदम सॉफ्ट वाली सॉइल थी, तो इसलिए मैंने उसको हटाया नहीं, मिट्टी इसी में मिक्स कर दी है। अब ये देखिए दूसरा प्लांट के लिए मैंने जो मेरा नींबू का प्लांट है उसके लिए मैंने ये पॉट चूज़ किया है। ये अच्छा खासा बड़ा पॉट है तो और वो भी प्लांट हमारा जो है वो भी बड़ा है, ठीक है, बहुत बड़ा नहीं है, बहुत छोटा भी नहीं है, मीडियम साइज़ प्लांट है, लेकिन बहुत अच्छी ग्रोथ है उसमें। प्लांट में अभी भी फ्रूट्स आया हुआ है, आप लोगों ने देखा होगा छोटा सा एक नींबू निकला हुआ है इसमें। तो इसके लिए मैं ऐसा प्लांट ले रही हूँ ताकि मुझे कम से कम एक डेढ़ साल तक, एक साल तक इसको दूसरे पॉट में रिपॉट ना करना पड़े, इसी प्लांट में ही अच्छे से चलता रहे। थोड़ा बड़ा सा मैंने प्लांट पॉट ले लिया है इसके लिए। और इसका भी देखिए रूट बॉल बहुत अच्छा है, बहुत मिट्टी बहुत अच्छी इसमें लगी हुई है, तो इसे भी मैं ऐसे ही रख दूँगी। थोड़ा सा मैं इसको बस हटा के इस तरह से थोड़ी ऊपर ऊपर की मिट्टी हटा दूँगी हाथ से। जी ये ऊपर देखिए वीड्स वगैरह निकले हुए हैं, इनको हटा देना है बस, इनको सबको साफ़ कर देना है ताकि ये दोबारा से ना उगाएँ, इनको जड़ से साफ़ करके निकाल देना चाहिए। और नीचे से थोड़ा थोड़ी सी मैं इसकी मिट्टी हटा रही हूँ ताकि हमारी जो नीचे वाली मिट्टी है इसकी जड़ें उसमें पहुँच जाएँ और बहुत जल्दी अच्छे से सर्वाइव करें, क्योंकि मैंने बहुत अच्छा सॉइल मिक्सचर तैयार किया है और वर्मी कंपोस्ट है, नीम खली है, फंगिसाइड पाउडर है और बहुत अच्छी सैंडी टाइप के सॉइल है हमारे पॉट्स में जो भरी हुई थी, बहुत अच्छी सॉइल है, उसी को मैं यूज़ कर रही हूँ। जितनी मेरे पास पुरानी सॉइल है उसी को मैं दोबारा से रिचार्ज कर रही हूँ, उसी को मैं यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि मिट्टी मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है। और आप लोग देख सकते हैं, देखिए कितनी अच्छी मिट्टी है ये, सारी चीज़ें मिक्स हैं इसमें, बहुत अच्छी ताकतवर मिट्टी मैंने बनाई है अपने प्लांट्स के लिए ताकि हमारे प्लांट्स जो हैं लंबे टाइम तक चलें और अच्छे सर्वाइव करते रहें और जल्दी जल्दी इसमें जो है खाद नहीं देना पड़ेगी।
जी, अब इन प्लांट्स में मैं दो चार महीने के बाद ही कोई खाद दूँगी। और देखिए ये अमरूद के पॉट प्लांट के लिए मैंने बहुत बड़ा सा पॉट चूज़ किया है। ये मेरे पास पहले से इसमें पपीते का प्लांट लगा हुआ था। पपीते का प्लांट मैंने बाहर अपने फील्ड में लगवा दिया है और इस पॉट में मैं ये वाला प्लांट जो अमरूद का प्लांट है ये लगाने जा रही हूँ। ये बाहर रखा हुआ है तो इसको उठा के अंदर नहीं ला सकती थी, इसे वहीं शिफ्ट करना है। सारे प्लांट को वहीं पर रखना है क्योंकि कुछ दिन बाद इन सभी प्लांट्स को धूप में रखना पड़ेगा। और इसमें भी बहुत अच्छी मैंने सारी जो चीज़ें मिक्स करके सॉइल तैयार की थी, वही सॉइल मैंने भर दी है ऊपर से। और नीचे मैंने इसमें जो है, कम से कम इसमें मैंने कम से कम पंद्रह बीस इंच जो है उसकी ईंट और गुट्टी की लेयर मैंने भरी है नीचे और नीचे होल भी हैं इस पॉट में। ये देखिए, और ये जो मैं डाल रही हूँ, ये मेरा जो है किचन वेस्ट है। किचन वेस्ट से मैंने खाद तैयार की थी, सुखा के मैंने ऐसे ही भर के रख लिया था। इसमें मिट्टी भी है और किचन वेस्ट भी है, दोनों चीज़ें मिक्स हैं, इसको मैं डाल रही हूँ। ये बहुत अच्छा किचन वेस्ट बना हुआ है, छः सात आठ महीने पुराना मैंने बना के रखा था, वही है ये। ये देखिए, इसमें मैं ये अमरूद का पेड़ लगा रही हूँ क्योंकि अमरूद का पेड़ काफ़ी बड़ा हो जाता है तो इसमें बहुत अच्छे तरीके से ये हमारा प्लांट जो है चलता रहेगा। बार बार मुझे जो है इसका पॉट चेंज नहीं करना पड़ेगा, इसके लिए बड़ा पॉट ही चाहिए होता है। फ्रूटिंग प्लांट्स के लिए थोड़ा बड़ा पॉट सही रहता है। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने इसमें जो है अमरूद का प्लांट लगा दिया है और अच्छे तरीके से वाटरिंग कर रही हूँ ताकि नीचे से पानी ड्रेन आउट हो जाए और पानी नीचे तक चला जाए। नीचे मैंने जो है बहुत सारी ईंट गुट्टियाँ बहुत सारी भर रखी हैं नीचे और उसके ऊपर मैंने मिट्टी डाली है। और ये देखिए हमारा नींबू का प्लांट है ये और चांदी चांदनी का प्लांट है। सारे प्लांट जो है मैंने लगा के सब कंप्लीट कर दिया है इसको। तो फ्रेंड आपको आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.